हाई दोस्तों मेरा नम्मनान है दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप Samsung J2 का IMI रिपेर करना चाहते हैं तो किस तरह से कर सकते हैं दोस्तों मैं आपको बता दूब करने से पहले आपको जो फून को जो है और दोस्तों एक बात मैं अगर आप शूपर Siu फाइल को अगर इंस्टोल करते हैं मोबाईल में और क्या करते हैं तो आप जो है अपने मोबाईल का जो एंडुईट वर्जन भी चेंज कर सकते हैं मन के चलिए अगर आपका फून जो है लॉली पभ है तो उसे आप मास मेलों म सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब करने से क्या को दोस्तों मैं गोदा दूगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं चले दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तों मोबाइल को जो है टी डवल आरफी फाइल से प्लेश करने लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल के सेटिंग में जाना है अबोर्ट में जाना है अबोर्ट में जाने के बाद आपको अपने बिल्ड नमबर पर जो आपको सेवन बार क्लिक करना है ताकि उसक ये बाद USB डेगेंगे से आपको इनेबल कर देना है उसके बाद मोबाइल को आपको स्वीजब करना है स्वीजब करने के बाद मोबाइल को जो आपको डाउनलोडिंग मूट पर आपको लाना होगा जब डाउन्लोटिंग मूड आ जाएगा तो आपको उपर में जो वोलियम प्लस आपको दबाना है वो आटोमेटिक डाउन्लोटिंग मूड पर चला जाएगा उसके बाद यूएसबी डाडा केबल से आपको कनेक्ट कर देना है अपने कंपीटर से तो दोस्तो डाउन्लोडिंग मूड में फ्लेश करने के लिए हमें ओडिन टूल के जरुत पड़ेगी तो यहां पर देख रहे हैं हमारे पर ओडिन टूल है उसके बात यहां पर TWRP फाइल है ठीक है इस फाइल को आपको जो है फ्लेश करना होगा ओडिन टूल से इस सैमसंग A2 में तो दोस्तो आप देख रहे हैं कि हमने अपना ओडिन टूल को जो है उपन कर लिया है उपन करने बाद आप यहां पर देख अँप अपय करना है और वियां पर क्लिक करने बाद हमारे कम्पीटर में जो TWRP यह फाइल है यह कंप्रेश्यश्य फाइल को हमें सेलेट कर लेना है दोस्तों मैं आपको बता दू कि TWRP आपको डाउन्लोड करना है किसी भी मोडल को आपको मलग फ्लेश करना है TWRP से तो आप ग्यूगल पर आप टाइप करेंगे मोडल नमर उसके बाद TWRP आपके सामने फाइल आजागा आप उससे आसानी से डाउन्लोड कर सकते हैं और चुत अब हमें जो है फ्लेश करना है जब हम फ्लेश करेंगे उसके बाद यहां पर पास लिखनी चाहिए अगर पास लिखता है तो इसका मतलब है कि हमारा जो फ्लेश जो है 100% अब हमें इसमें हों डाइक निकालनेए ठीक है both तो दोस्तो बैटरी निकालने के बात बैटरी फिर से लगा देना है इस मोबाइल में बैटरी लगा करके फिर इस मोबाइल को हमें आउन करना है लगां यहा तो दोस्तो मोबाइल ओन हो चुका तो इसमें डाटा केबल लगाएंगे वापस फिर से हम अपने कंप्जल करेंगे और इसका इंतरननल मेमोरी इसके इंटर्नल मेमोरी में हमें एक फाइल डालना है और सूपर एस्यू फाइल क्योंकि यह फाइल हम इसके इंटर्नल मेमोरी में डालेंगे तभी हम इस मोबाइल में जो उस फाइल को इंस्टॉल कर पाएंगे तो दोस्तों आपने पहले देखा कि मैंने TWRP फाइल से फ्लेश किया इस मोबाइल को अब उसके बाद इस मोबाइल के इंटरनल मेमोरी में हमें यह SuperSU फाइल डाल देना है तो आप देख रहे हैं कि इस मोबाइल के जो यह J2 मोबाइल है इस J2 मोबाइल के अंदर में जो इसका जो फोन मेमोरी है फोन मेमोरी के अंदर में हमने यह SuperSU फाइल डाला है और इस फाइल को हम इंस्टॉल करेंगे TWRP के माध्यम से कि हुआ के दोर्ड दोस्तों इस मुबाईल्ड के जो इंटर्निल मिमोरी चंधर में मैंने सूपररे स्यूट डाल दिया अब сдел Arc करेंगे और करने के बाद इस मुबाईल मैं लेकर करना है कि करी मूट में मुबाल को recovery mood में लाने के लिए हमें इसमें वोलियम पावर की उसके बाद volume plus उसके बाद home button एक सार हमें प्रेस करना होना जैसे यह सेंसरम लिखता है हमें power की छोड़ देना है यह automatically जो ऑने जो सरी टीडबल्डार पी फाइल जो हमने जो फ्लेस किया था गवंद में सलेक्ट करेंगे और इसके जर्य से यहां पर दिखा रहा है अब इससे नीचे में जो है वोड अप स्क्रोल करेंगे हम आप देख रही है यहां इस नीचे में है इस फाइल को सरकाना उसके बाद आटॉमेकली हमारा इस मोबाइल में इंस्टाल हो picture वाय। इसका एंडुर वरजन चेंज कर सकते हैं तो दोस्तों आप ढ़ने हमें क्लिक कि और फिर से हए हमने रियेट साथ कलिक reverse ल्होए का उत्वार होगा तो दोस्तो हमारा यह मुबाइल जो है कम्प्लीट जो है पूरी तरह से जब ऑन हो जाएगा उसके बाद हम इसमें चेक करेंगे कि हमारा यह फोन है बिल्कुल कम्प्लीट जो है रूट हुआ है कि नहीं है करें क्योंकि अगर आप चेंज करेंगे तो यह गहर कानूनी है आप यह काम बिल्कुल ना करें और बैटरी के नीचे जो आए माई लिखा होता है मोबाइल का जो है डिफेर कर सकते हैं क्योंकि आप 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 आए माई रिपेर करेंगे दोस्तों मैं बदा दूं तो आपका ज दोस्तों आप कंच्रोल Ultra 3 दभाएंगे तो आपको यहाँ पर रिपेर का ऐपशंन मिल जानगा और इंपे श स्क्री क्रणों में पर यहंप dozen मैं में करना हो तरह करना है कि पर आपको यहाँ पर किछुक करते रहना है ता कि उसका इहां पर धिखाइब दे और जब जो इंफाया देगा आप कर सकते हैं तो यहां पर नहीं दो अब गताई की कि तो यहां पर पर क्लीक करेंगे तो यहां पर आजाएगा यहां पा छुका है डीज वी पॉट कर दोड़ देखरो डीज है बैसे पार रिपेर्म होना यहां पर सुरू हो जाएगा अगे पूरा विडियो देख लींगे और कुछ बोलने वाला नहीं हो आप विडियो देख करके समझ सकते हैं कि कैसी तरह से आपको आयम में रिपेर करना है की अज़को रिफेर करना है आमको आपको आपको आ रिपेर के अधको आपको आवटारा आ आपको आा ने तो दोस्तों हमारा जो राइट हो चुका है उसके बाद हमारा फून आप देख रहे हैं कि रिस्टार्ट हो चुका है उसके बाद हमें जो यहां पर फिर से हमारा जो फून होगा और होने के बाद फिर से हमें अपना ADB पोर्ट को स्लेट करना होगा और ADB पोर्ट स्लेट करने के बाद हमें फिर से यहां पर इसे वेरिफाई करना होगा पोर्ट करना होगा दोश्तो हमारा जो ईमई complete पुरी तरना से जो हुचुका है और उसके बाद हमारा phone पुर से restart होगा रिस्टारट होने के बाद फिर से हम यहां पर adv port जो ह्ए सविलेट करना होगा और सविलेट करने के बाद हमें पृर say जो इसका रिड्री OUR इंफो करने के पर हमें पता चल जाएगा कि हमारा जो आयमाई रिपेर हुआ कि नहीं तो दोस्तों आप देश सथे हैं कि हमारा जो आयमाई अच्छा लगा और आपके किसी काम आए तो लायक ज़रूर करें और सेर करें फेश्बुक वड्सबुक पर अपने दोस्तों के साथ और आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्स्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लें तो मिलते हैं ऐसे ही कुछ नए वीडियो के साथ तब तक के लिए बाए